नमस्कार, मैं हूं दीपांजलि मोइत्रा। Adnan Sami आए दिन किसी न किसी वजह से विवादों में फंसते नजर आते हैं। अदनान एक ऐसे सिंगर हैं जो अपने गानों को लेकर कम बल्कि अपने ट्वीट्स की वजह से ज्यादा लाइमलाइट में बने रहते हैं। वहीं हाल ही में Adnan Sami ने एक ऐसा ट्वीट किया है जिसने हर किसी का ध्यान अपनी ओर खींचा। दरअसल बात कुछ ऐसी है कि हाल ही में भारत दौरे पर आए अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप अपने परिवार के साथ प्यार की निशानी कहे जाने वाले ताजमहल का दीदार करने पहुंचे। लेकिन दोस्तों, ट्रंप के ताजमहल दौरे को लेकर एक पाकिस्तानी शख्स ने वीडियो शेयर किया जिसमें यह दावा किया जा रहा है कि अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के पहुंचने से पहले ताजमहल की सफाई की जा रही थी। शख्स ने वीडियो शेयर करते हुए भारतीय प्रशासन की निंदा करते हुए कहा, डोनाल्ड ट्रंप को दिखाने के लिए ताजमहल की सफाई की जा रही है। सरकार को पता है कि ये इमारत मुस्लिम शासन के दौरान की है। मुसलमानों को तो देश में इस समय सेकंड क्लास सिटीजन के तौर पर देखा जा रहा है। जिसके बाद Adnan Sami अपने आप को रोक नहीं पाए और उन्होंने इस शख्स के इस ट्वीट का जवाब देते हुए लिखा, सबसे पहले तो आपको अपनी नीयत और दिमाग को साफ रखने की जरूरत है। दूसरी बात यह कि ताजमहल को साफ करने के लिए पहले आपके पास ताजमहल होना चाहिए। हमारे पास है, आपके पास नहीं। अदनान के इस मजाकिया अंदाज का हर कोई दीवाना हो गया। अदनान ने जिस तरीके का जवाब दिया वो लोगों को काफी पसंद आ रहा है। बता दें कि अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप अपने दो दिन के भारत दौरे पर हैं। पहले दिन उन्होंने Ahmedabad के मोटेरा स्टेडियम में वेलकम स्पीच दी और इसके बाद रोड शो किया। Agra के ताजमहल का दीदार करने के बाद अब ट्रंप दौरे के दूसरे दिन दिल्ली में हैं, जहां पर ट्रंप ने पीएम मोदी के साथ द्विपक्षीय वार्ता की तो उनकी पत्नी मेलेनिया ट्रंप ने दिल्ली सरकार के स्कूल पहुंचकर बच्चों से मुलाकात की और हैप्पीनेस क्लास में शामिल हुई। वैसे दोस्तों, Adnan Sami के इस ट्वीट पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं।
या स्टार्ट। ओके सर, सबसे पहले तो बहुत बहुत मुबारक, बहुत ही अच्छा रिस्पांस मिल रहा है, लोगों का प्यार, बहुत ही अच्छा रिस्पांस, millions of view, कैसा महसूस कर रहे हैं पहले तो ये जानना चाहेंगे।
Thank you, thank you. बहुत अच्छा लग रहा है, मैं सबका बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ क्योंकि इतनी मेहनत हमने की है और जब आपकी मेहनत का इतना खूबसूरत और इतना मीठा फल आपको मिलता है, इससे बढ़ के आपको क्या खुशी हो सकती है। तो I am very grateful, बहुत अच्छा लग रहा है।
ओके सर, अब तक आपको कोई एक यूनिक कमेंट या कोई अप्रिसिएशन मिला है जो बहुत ही अनोखा हो?
भाई मेरे लिए तो जब भी कोई इंसान कहता है कि जी हम हमने आपका गाना सुना, बेहद पसंद आया और हमारे होंठों पे मुस्कुराहट आ गई, मेरे लिए वही सबसे बड़ा कमेंट है।
ओके, लोगों के दिलों में वही बसते जिसके मतलब खुदा का नूर होता है या उन पे रहमत होती है, वो आप पर है। जो इतना प्यार मिल रहा है आपको, इतना दिन के बाद, मतलब इतने सालों के बाद क्यों आना पड़ा, मतलब इतना ब्रेक क्यों?
एक्चुअली मैंने मुझे अंदाज़ा नहीं था कि इतना ज़्यादा वक्त हो गया। मुझे इतना सारा लोग ये बात कह रहे हैं कि मुझे वाकई शर्मिंदगी हो रही है कि मैं मैंने इतना ज़्यादा वक्त क्यों लिया। और और जिस तरह का प्यार मुझे इस वक्त मिल रहा है और जो अप्रिसिएशन मिल रही है, मैं खुद अपने आप को कह रहा हूँ कि यार ये ये ज़्यादती कर दी तुमने इतना वक्त लेकर, ये तो इतना खूबसूरत रिस्पांस आ रहा है कि ये तो पहले करना चाहिए था।
ओके सर, पहले दौर में बहुत जो सिंगल एल्बम्स होते ट्रेंड होती थी वो बहुत चलती थी, अब अब नहीं चलता, आप उसको वापस ला रहे हैं और स्पेशली जो रोमांटिक नंबर थे, जो पैपीज नंबर अब बहुत चल रहे हैं, उसके बारे में क्या कहना चाहिए जो आपने जो वापस ट्रेंड शुरू किया है सिंगल एल्बम का?
देखिए बात ये कि मेलोडी जो है वो कभी ख़त्म नहीं होती। मेलोडी मेरे ख्याल में म्यूज़िक में आ, सबसे ज़रूरी चीज़ है और आप मेलोडी जब भी आप लेके आएंगे वो मेरे ख्याल में अगर सिंपल और अच्छी खूबसूरत मेलोडी हो, वो लोग हमेशा उसको अपनाएंगे। और मेरा ये हमेशा एक तजर्बा भी रहा है और अभी भी मैं ये देख रहा हूँ। और अगर आप देखिए पुराने जो गाने हैं पुराने दौर दौरों के, तो उनमें आ, सारे जो गाने जो कई जो अब रिक्रिएट भी हो रहे हैं, उन सब की रिक्रिएशन या रीमिक्स की वजह ही यही है क्योंकि उनकी मेलोडीज़ बहुत स्ट्रॉन्ग हैं। तो मैं मैं समझता हूँ कि मेलोडी जो है वो कभी भी हार नहीं सकती म्यूज़िक के मौजू में। तो आ, मैंने ये सोचा कि चाहे जिस तरह का भी म्यूज़िक चल रहा हो, आ, एक स्ट्रॉन्ग मेलोडी जब आएगी और अगर लोगों को वो बात समझ में आ जाएगी तो लोग उसको अपनाएंगे और शुक्र है कि लोग पसंद कर रहे हैं।
ओके, जैसे आप सिंगल्स का ट्रेंड ला रहे हैं, रिमिक्स का भी दौर चल रहा है, बट बहुत सारे लोगों का ये मानना है कि रिमिक्स जो होते हैं वो उसमें कोई वो वैरायटी या कोई अपना क्रिएटिविटी नहीं होता। एज अ आर्टिस्ट आप क्या मानते हैं?
देखिए, अब आ, सबसे पहले तो ये सोचना पड़ता है कि रीमिक्स या रिक्रिएशन क्यों लाया जा रहा है। आ, उसकी वजह जो है वो वो यही है कि आ, कई ऐसे गाने हैं जिनकी मेलोडीज़ बहुत खूबसूरत हैं, आ, मगर आज की जनरेशन जो है वो उन आ, उनको एक्सपोजर नहीं है उन गानों के साथ। और जिस दौर में वो गाने बने थे आ, उनकी जो अरेंजमेंट है गानों की वो उस दौर के हिसाब से आ, आ, बहुत अच्छी थी। और अब उनको ये महसूस होता है कि अगर आपने वही गाना दोबारा नए सिरे से पेश करना है तो उसमें अरेंजमेंट चेंज कर दीजिए, लेकिन मेलोडी नहीं चेंज होती। तो उसमें क्रिएटिविटी, ज़ाहिर है मेलोडी तो ऑलरेडी बनी हुई है, लेकिन उसमें क्रिएटिविटी आ जाती है आपके आपके अरेंजमेंट में, आपके रिदम में और जो इंस्ट्रूमेंटेशन है उसमें। तो इट्स नाइस कि वो गाने जो हैं जो जो अदरवाइज़ वो वो गाने लोग भूल भी सकते हैं, तो वो नई जनरेशन को सुनने को मिल रहे हैं उनके स्टाइल में।
ओके अदनान सर, बहुत से ऐसे आर्टिस्ट हैं जिसके खुद के यूट्यूब चैनल्स भी है जिसमें वो अब ट्रेन करते हैं जो सिंगर्स बनना चाहते हैं। क्या आपके भी कोई प्लान है इन फ्यूचर? क्योंकि बहुत से ऐसे लोग हैं जो चाहते हैं कि आपका भी यूट्यूब चैनल और आपको देख के सीखे, वो स्पेशली पियानो सीखना।
जी, एक्चुअली मैं I want to go, मेरी जो ख्वाहिश है वो ये है कि I want to set up a proper school जहाँ पे म्यूज़िक की तालीम जो है वो बकाया डिटेल में दी जाए, ना सिर्फ पियानो में मगर गायकी में, अलग अलग इंस्ट्रूमेंट्स में, जहाँ पे अच्छे अच्छे उस्ताद और टीचर्स आएँ सिखाने के लिए। तो ये मेरा एक ख्वाब है समझ लीजिए। तो और उसमें ज़ाहिर है कि अगर उस तरह की चीज़ प्रॉपर तरीके से अगर की जाए तो उसमें आजकल के दौर के मुताबिक यूट्यूब में भी उस उसकी एक्सटेंशन हो सकती है।
ओके, इसके अलावा आपकी और एक जो प्रोजेक्ट है वो अंडर प्रोडक्शन चल रही है, अफगान, बहुत ही लोग उत्सुक है उसको भी देखने के लिए, तो उसके क्या स्टेटस है? और क्योंकि अब इलेक्शन और वहाँ पर कुछ प्रॉब्लम की वजह से रुक गई थी, सो उसके बारे में आप बताना चाहेंगे क्या अपडेट है?
जी। हाँ, अफ़गान जो है वो वो is is in the stage of pre production, तो उसके गाने जो हैं वो ऑलरेडी लॉक हो चुके हैं। जैसे आपने सही फरमाया कि उनके अभी इलेक्शंस हाल ही में कंप्लीट हुए हैं। हम उस फिल्म को ऑन लोकेशन शूट करना चाह रहे हैं। मैं नहीं चाह रहा था कि हम किसी नेबरिंग कंट्री में जाएं, जैसे ताशकंद हो गया या दूसरी जगह जहाँ पे हम चीट करें। मैं I wanted to shoot I want to shoot the film on location and तो उन्होंने हमको ये uh, राय दी थी, सलाह दी थी कि इलेक्शंस को होने दें ताकि मामला जो है वहाँ पे थोड़ा सा सेटल हो जाए, क्योंकि वहाँ पे अनफॉर्चुनेटली बहुत सिक्योरिटी के भी इश्यूज होते हैं। तो जब उनकी अभी इलेक्शन ख़त्म हुई तो अब हम now we are proceeding for final recce और फिर हम इसको फिर फाइनल शूटिंग के लिए लेके जाएंगे।
ओके अदनान सर, इसके अलावा बहुत बहुत मुबारक, आपको एक और उपाधि दी गई है जो फोर्थ हाईएस्ट सिविलाइजेशन जो अवार्ड होता है पद्मश्री।
जी जी।
सो कितना प्राउड महसूस करते हैं, क्योंकि एक बहुत ही बड़ा होता है सिविल को ये अवार्ड
जी देखिए, मुझे जिस दर्जे की खुशी है वो तो मैं बयान भी नहीं कर सकता क्योंकि वो उसकी कोई हद नहीं है, उस कोई अंत नहीं है। और जो मुझे इस इस इतने खूबसूरत और इतने बड़े एज़ाज़ के लिए जो मुझे फ़ख्र महसूस हो रहा है वो वो भी मैं बयान नहीं कर सकता। It's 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 huge honour और इसमें बहुत सारा आ, क्या कहते हैं, प्यार भरा हुआ है और ब्लेसिंग्स हैं और इसके लिए मैं अपने फैंस की, लोगों की, पब्लिक की बहुत बहुत मैं उनका शुक्रगुज़ार हूँ और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ क्योंकि मेरे ख्याल में किसी भी इंसान को इस तरह का ऑनर मिले ये ये ख्वाब जैसा है, तो I am very grateful.
Okay, जहाँ पर आपने कहा कि आप फैंस इतना प्यार करते हैं, आपको अवार्ड मिला, पर कहीं ना कहीं और भी एक साइड है जो जहाँ आपको हेट करते हैं या कहते हैं कि क्यों मिला गया है, बहुत सारे सवाल उठाए गए, आपने जवाब भी दिया है, सो उसके बारे में क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, पब्लिक लाइफ में चाहे जिस मौजू में वो पब्लिक लाइफ हो, चाहे वो एज एन एंटरटेनर हो, आप ज़रूरी नहीं, आप कभी भी सबको खुश नहीं कर सकते और आप आपके साथ बहुत सारे लोग प्यार करेंगे जिसकी वजह से आप हैं जो आप हैं, और उनमें से कई ऐसे भी लोग होंगे जो आपसे जलते भी होंगे या आपका आपके फ़न को पसंद नहीं करते। तो आप कभी भी सब लोगों को खुश तो कर नहीं सकते, तो आपकी ज़िंदगी में हमेशा कोई ना कोई कुछ तो लोग होंगे जो एतराज़ करेंगे। इस अवार्ड में अनफॉर्चुनेटली हर साल कोई ना कोई थोड़ी सी इस मौजू पे थोड़ी सी डिबेट्स चलती हैं। इस साल मेरे ऊपर थोड़ा सा हो गया, पिछले साल कोई और था, कल अगले साल कोई और हो जाएगा। तो ये चीज़ें ये तो चलती रहती हैं, लेकिन इंसान को फोकस करना चाहिए प्यार के साथ, क्योंकि जहाँ अब फ़र्ज़ करो अगर 100 बंदों को या हज़ार बंदों को भी अगर एतराज़ है तो 1.3 बिलियन लोगों को तो प्यार है, तो ये 10,000 या हज़ार बंदों से क्या लेना देना, उनको उनको इग्नोर करना बेस्ट होता है। तो वो जाने उनका काम जाने, हम अपना काम करते रहेंगे प्यार के साथ।